नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, आइए आज के outsourcing कच्चे कर्मचारी जुड़े कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहाँ से क्या खबर आई है। तो सबसे पहले दोस्तों खबर की शुरुआत कर लेते हैं आज यहाँ पर कंप्यूटर लैब सहायक की खबर से। स्कूलों में पढ़ाने की बजाय अनाज मंडियों में गेट पास काट रहे हैं कंप्यूटर लैब सहायक। जी हाँ साथियों, बता दें आप लोगों को सरकारी स्कूलों में जो कंप्यूटर लैब अटेंडेंट लगे हुए हैं उनकी ड्यूटी दोस्तों इस बार जो अनाज मंडियों में लगाई गई है उससे यहाँ पर जो निदेशालय है वो नाराज़ हो गया है और इन्होंने स्पेशल लेटर जारी करके यहाँ पर शिक्षा निदेशक ने भाई जो है अधिकारियों को बोला है कि इनकी जो ड्यूटी है सिर्फ और सिर्फ स्कूल का जो एक तरह से इनका जो मेन कार्य है उसके अलावा कहीं और नहीं लगाई जा सकती। तो यहाँ पर दोस्तों बता दें आप लोगों को इस बार जो है जो मंडियों में गेट पास काटने के लिए कौशल रोजगार निगम के माध्यम से कर्मचारी लगाए जाते थे वो नहीं लगाए गए थे। आचार संहिता की वजह से उनकी भर्ती नहीं कर पाया था जो विभाग है, तो अब काम तो चलाना ही था, तो काम चलाने के लिए उन्होंने जो है कंप्यूटर लैब सहायकों को लगा दिया। अब कंप्यूटर लैब सहायकों से कोई और काम नहीं करवाया जा सकता। तो अब यहाँ पर दोस्तों जब सारा का सारा सीजन एक तरह से आप लोगों को पता है लगभग समाप्त हो चुका है, तो अब जाकर यहाँ पर ये आदेश दिए गए हैं कि इनको जो है अन्य काम नहीं करवाए जा सकते। तो यहाँ पर शिक्षा निदेशालय ने लिया संज्ञान, कंप्यूटर लैब सहायकों से गैर शैक्षणिक कार्य नहीं करवाने के निर्देश अब दोबारा से यहाँ पर जारी किए हैं। तो बता दें दोस्तों आप लोगों को हरियाणा में लगभग बाईस सौ कंप्यूटर लैब सहायक कार्यरत हैं, जो स्कूलों में कंप्यूटर शिक्षा के साथ साथ यहाँ पर जो अन्य लैब से रिलेटेड काम होते हैं कंप्यूटर के, उन सभी को संभालते हैं। तो इनकी ड्यूटी लगा दी गई थी एक्स्ट्रा अतिरिक्त काम में, यानी कि मंडियों में गेट पास काटने के लिए। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लीजिए कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को स्थायी करना बैकडोर एंट्री। जी हाँ, Punjab and Haryana high court ने दोस्तों कर्मचारियों को, कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने के मामले में यहाँ पर एक दायर याचिका में अहम फैसला दिया है। हाई कोर्ट की डबल बेंच ने स्पष्ट कर दिया है कि कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को रेगुलर भर्ती में सिर्फ उम्र में छूट दी जा सकती है। कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को रेगुलर पदों पर सीधे नियुक्ति देना एक तरह से बैकडोर एंट्री है, यानी कि जो पक्का होने की उम्मीद लगाए बैठे हैं कर्मचारी उनको एक बड़ा झटका कह सकते हैं। हाई कोर्ट ने यहाँ पर स्पष्ट कर दिया है कि अगर इनको सीधा पक्का किया जाता है तो ये बैकडोर एंट्री माना जा सकता है, माना जाएगा। यहाँ पर इन्होंने बताया है भी किस तरह से जो कर्मचारी लगातार आवाज़ उठाते रहते हैं, पक्का करने की मांग करते रहते हैं, पॉलिसी लेकर आने की मांग करते रहते हैं सरकार पर, लेकिन सरकारें हैं कि जो है ध्यान नहीं देती हैं, सरकारें इस चीज़ की तरफ काम नहीं करती हैं। और फिर जब कोर्ट के माध्यम से कर्मचारी जाने के जो है प्रयास करते हैं तो यहाँ पर इस तरह के मामले कई बार जो है आदेश देखने में मिलते हैं। यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को, हजारों कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों को झटका लगा है और सीधा ऑर्डर दे दिया गया है हाई कोर्ट के द्वारा कि छः महीने के अंदर अंदर जो पद खाली है उनको भरा जाए। अब जब ये पद भरे जाएंगे तो सीधी सी बात है कॉन्ट्रैक्ट कर्मचारियों की नौकरी पर तलवार लटक गई है। रोहतक से देख लेते हैं, हिसार में बिजली मंत्री का विरोध करेगा भारतीय मजदूर संघ। जी हाँ, जिला कार्यकारिणी की बैठक में दोस्तों ये निर्णय लिया गया है। तो जो मजदूर संघ है, भारतीय मजदूर संघ दोस्तों, वो अनुबंधित जो बिजली कर्मचारी उनके साथ मिलकर यहाँ पर जो है प्रदर्शन की तैयारी कर रहा है और इन्होंने यहाँ पर स्पष्ट कर दिया है कि अनुबंधित कर्मचारी संगठन के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा है भारतीय मजदूर संघ और एक कॉल पर जो अपने तन मन धन से इनका साथ देने के लिए तैयार है। तो अनुबंधित विद्युत कर्मचारी संघ ने पहले से ही जो है यहाँ पर कॉल की हुई है, बताया हुआ है कि ये जो है बिजली मंत्री का हिसार में विरोध करेंगे, क्योंकि इनकी जो मांगे हैं अनुबंधित विद्युत कर्मचारियों की, इसको नहीं माना गया है। कैथल से देख लेते हैं, सैकड़ों हरियाणा स्कूल एजुसेट कर्मचारियों ने ली भारतीय मजदूर संघ की सदस्यता। तो भारतीय मजदूर संघ की सदस्यता ली गई है हरियाणा स्कूल एजुसेट कर्मचारी विभाग। दोस्तों बता दें आप लोगों को इनकी मीटिंग हुई है। तो यहाँ पर स्कूलों में काफ़ी लंबे समय से एजुसेट चौकीदार हैं दोस्तों, जो कर्मचारी हैं वो काम कर रहे हैं, अपनी लंबी सेवा की आधार पर ये भी पक्का करने की मांग करते रहे हैं। यहाँ पर हालांकि अब तक सरकार ने इनके पक्ष में कोई फैसला नहीं दिया है, आप लोगों को जैसा पता है। तो भारतीय मजदूर संघ ने पहले भी एजुसेट कर्मचारियों, सफाई कर्मचारियों, ग्रामीण जल कर्मचारियों का वेतन बढ़वाया है। भविष्य में भी जो है इनकी लड़ाई ये लड़ते रहेंगे, ऐसे यहाँ पर बात बोली गई है। आप सभी को ex gratia policy, EPF, ESI का लाभ दिलवाने के लिए लगातार काम किया जाएगा भारतीय मजदूर संघ के द्वारा। तो यहाँ पर ये सारे के सारे जो आश्वासन भी दिए गए हैं। तो यहाँ पर एजुसेट चौकीदारों की, एजुसेट कर्मचारियों की मीटिंग। दोस्तों आगे देख लेते हैं, पंचकुला से अपडेट आ रही है। बायोमेट्रिक हाजिरी के खिलाफ छब्बीस हजार रुपये वेतन की मांग को लेकर मिड डे मील कर्मचारियों ने किया जोरदार प्रदर्शन। भाजपा सरकार जल्द करे समाधान, अन्यथा चुनाव में परिणाम भुगतने के लिए रहे तैयार। तो दोस्तों मिड डे मील कर्मचारियों का आरोप है कि थोड़ी सी सैलरी में, जी हाँ थोड़ी सी सैलरी में इनको सुबह नौ बजे से ढाई बजे तक ड्यूटी करवाई जाती है, इनसे बेगार प्रथा के तहत काम करवाया जाता है। इन्होंने बारह महीने की सैलरी दिए जाने, छब्बीस हज़ार रुपये न्यूनतम वेतन, पाँच लाख रुपए रिटायरमेंट पर पैंसठ साल की आयु रिटायरमेंट और दो हज़ार रुपये वर्दी भत्ता, P F E S I लागू करने, कर्मचारी का दर्जा दिए जाने की मांग को लेकर यह प्रदर्शन किया है और बायोमेट्रिक हाजिरी के खिलाफ भी यह प्रदर्शन कर रही हैं। करनाल में भी दोस्तों मिड डे मील कर्मचारी यूनियन ने जो है मांगों को लेकर ज्ञापन सौंपा है, आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे। तो पंचकुला और करनाल से मिड डे मील कर्मचारियों की अपडेट देखने में आ रही है। कुरुक्षेत्र से देख लीजिए, यहाँ पर हरियाणा सरकार विद्यालयों के चौदह सौ तैंतालीस अनुबंधित असिस्टेंट प्रोफेसर को नियमितीकरण पॉलिसी बनाकर जो है इनकी रोजगार को सुरक्षित करे। जी हाँ, हरियाणा के सरकारी जो यूनिवर्सिटीज है उनमें जो अनुबंधित असिस्टेंट प्रोफेसर लगे हुए दोस्तों, उन्होंने मांग की है यहाँ पर दीपेंद्र हुड्डा जी से भी जो है इनकी मांगों की तरफ ध्यान दिया जाए। जी हाँ, बता दें आप लोगों को दोस्तों, जो सरकार है बहुत जल्द जो यूनिवर्सिटीज है उनमें भर्ती करने जा रही है, तो इन्हें इसकी वजह से जो है खतरा लग रहा है, इनकी नौकरी पर तलवार लटक सकती है।
दो से पंद्रह साल दोस्तों जो बहुत सारे कर्मचारी इनको हो गए हैं, इतने लंबे समय से जो है ये कार्य कर रहे हैं यूनिवर्सिटीज़ में। चौदह सौ तैंतालीस अनुबंधित प्रोफेसर हैं ये, असिस्टेंट प्रोफेसर। हालांकि इनका ये भी कहना है कि पाँच से सात साल के अनुभव रखने वाले कर्मचारियों का जो सरकार ने डाटा भी मांगा है, लेकिन इनको डर सता रहा है कि भाई हो सकता है डाटा पहुंचने से पहले ही इनकी नौकरी पर ही तलवार लटक जाए, क्योंकि सरकार नियमित भर्ती पर जो है काम कर रही है। तो दोस्तों ये थी सारी की सारी आज की outsourcing कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.